पिछले वीडियो में हमने दो डीसी मोटर लेकर एक टॉय कार बनाई थी और एक पहले वीडियो में हमने भिन्न प्रकार के switches की वर्किंग को समझा था। इस वीडियो में हम अपनी टॉय कार में switches जोड़कर इन switches से कार को फॉरवर्ड और रिवर्स करेंगे, कार की स्पीड को कंट्रोल करेंगे और कार को लेफ्ट और राइट मोड़ेंगे, यानी टॉय कार का वायर्ड रिमोट कंट्रोल बनाएँगे। सबसे पहले टिंकरकैड में सर्किट को समझते हैं, फिर असली कार बनाएँगे। टिंकरकैड में प्रोजेक्ट का नाम बदलते हैं। ऊपर बाईं ओर जाएँ और जो डिफ़ॉल्ट नाम टिंकरकैड ने दिया है उसे क्लिक करें। फिर नया नाम टाइप करें जो प्रोजेक्ट को डिस्क्राइब करता है। For example toy car circuit. पहले के एक वीडियो में हमने देखा था कि कैसे डीसी मोटर की पोलैरिटी को फ्लिप करके हम उसे क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं। यहाँ जिस मोटर में हमने पोलैरिटी नहीं बदली है वो पॉजिटिव 172 आरपीएम पर घूम रही है और जिस मोटर की पोलैरिटी को हमने फ्लिप किया वह नेगेटिव 172 आरपीएम पर घूम रही है। मैन्युअली तारों को फ्लिप करने के बजाय एक स्विच लगाकर मोटर की डायरेक्शन ऑफ रोटेशन बदलते हैं। पहले लगे तारों को डिलीट कर दें। स्विच सर्च करें और एक स्लाइड स्विच को बाहर ड्रैग करें। पोलैरिटी को पलटने के लिए हमें डीपीडीटी यानी double pole double throw switch चाहिए। एक डीपीडीटी स्विच में छह टर्मिनल होते हैं। टिंकरकैड में डीपीडीटी स्विच नहीं है, इसलिए हमें दो एसपीएसटी या single pole single throw switch का उपयोग करना होगा। तीन टर्मिनल वाले दो स्विच से हमें कुल छह टर्मिनल मिल जाते हैं। पोलैरिटी को पलटने के लिए इन दो S P S T switches के दो कोने वाले टर्मिनलों को जोड़ें। फिर बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को इस कंबाइंड स्विच के कोने वाले किसी भी एक टर्मिनल से कनेक्ट करें। स्विच के इसी तरफ बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को दूसरे कोने वाले टर्मिनल से कनेक्ट करें। स्विच के कॉमन टर्मिनल्स में से एक को मोटर के किसी एक टर्मिनल से कनेक्ट करें। स्विच के दूसरे कॉमन टर्मिनल को मोटर के दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट करें। सिमुलेशन शुरू करें। जब दोनों स्विच एक तरफ होते हैं तो मोटर पॉजिटिव 187 आरपीएम पर घूमती है। दोनों switches को दूसरी तरफ करने से मोटर नेगेटिव 187 आरपीएम पर घूमने लगती है। इस तरह हम केवल एक स्विच का उपयोग करके डीसी मोटर को क्लॉकवाइज और काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट कर सकते हैं।
यदि आपके पास डीपीडीटी स्विच है तो कनेक्शन यही होंगे, लेकिन आपको केवल एक स्विच को स्लाइड करना होगा। और अगर आप दो एसपीएसटी स्विच का उपयोग कर रहे हैं, जैसा कि हम अभी कर रहे हैं, तो आपको दोनों स्विच को एक ही तरफ स्लाइड करना होगा। एसपीएसटी switches के साथ यदि एक स्विच एक तरफ है और दूसरा स्विच दूसरी तरफ है तो मोटर नहीं चलेगी। ऐसे में ये ऑन ऑफ स्विच बन जाता है। अब दूसरी डीसी मोटर को कनेक्ट करते हैं, क्योंकि हमारी टॉय कार में दो डीसी मोटर हैं। हम दूसरी डीसी मोटर के दो टर्मिनल्स को स्विच के मिडल दो कॉमन टर्मिनल्स से जोड़ेंगे, वही टर्मिनल जहां हमने पहली डीसी मोटर कनेक्ट की थी। कौन से दो तार किस मोटर के हैं, इसको क्लियर करने के लिए हम तारों का रंग बदल सकते हैं। सिमुलेशन स्टार्ट करें। जब दोनों switches एक तरफ होते हैं तो दोनों मोटर्स पॉजिटिव 172 आरपीएम पर घूमती हैं। जब हम दोनों switches को दूसरी तरफ स्लाइड करते हैं तो दोनों मोटर्स नेगेटिव 172 आरपीएम पर घूमने लगती हैं। इस प्रकार एक डीपीडीटी या दो एसपीएसटी switches का उपयोग करके हम अपनी टॉय कार को फॉरवर्ड और रिवर्स कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि हम मोटर्स की गति को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए हमें अपने सर्किट में एक पोटेंशियोमीटर जोड़ना होगा। पोटेंशियोमीटर एक विशेष प्रकार का स्विच है। एक साधारण ऑन ऑफ स्विच या तो सभी इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करने देता है या कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर पाते। एक पोटेंशियोमीटर से हम नियंत्रित कर सकते हैं कि हमारे सर्किट में कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो करें। पंखे का रेगुलेटर एक पोटेंशियोमीटर ही है। नाम को छोटा करने के लिए पोटेंशियोमीटर को पॉट कहते हैं। मोटर और स्विच से जुड़े किसी एक तार को डिस्कनेक्ट करें। मोटर के इस टर्मिनल को पॉट के साइड टर्मिनल्स में से एक से कनेक्ट करें। यहाँ हम तार को पॉट के टर्मिनल दो से जोड़ रहे हैं। पॉट के मिडल टर्मिनल को, जिसे वाइपर कहते हैं, स्विच के कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करें। हमारा पॉट अब मोटर से कनेक्टेड है। सिमुलेशन स्टार्ट करें। मोटर वन नेगेटिव 187 आरपीएम पर घूम रही है, लेकिन मोटर दो, जहां हमने पॉट कनेक्ट किया है, घूम नहीं रही है। पॉट पर लगे नॉब को घुमाते हैं। जब हम नॉब को पूरी तरह से घुमा देते हैं तो मोटर नेगेटिव 169 आरपीएम पर घूमने लगती है। हालांकि जैसा कि आप देख सकते हैं, मोटर की स्पीड पर हमारा बहुत कम कंट्रोल है। पॉट ज्यादातर काम नहीं कर रहा और केवल तभी काम करता है जब नॉब लगभग पूरी तरह से घूम चुका होता है।
इसे ठीक करने के लिए पॉट पर क्लिक करें। पॉट का प्रॉपर्टी पैनल खुल जाता है। अभी पॉट का रेजिस्टेंस 250 किलो ओम है। एक सर्किट में रेजिस्टेंस रुकावट की तरह होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कम कर देता है। इस सर्किट के लिए 250 किलो ओम ज़्यादा रुकावट है। आप इसे 250 किलोग्राम रुकावट सोच सकते हैं। पॉट के रेजिस्टेंस को हम 250 ओम कर देते हैं, जो 250 ग्राम रुकावट की तरह होगा। अब पॉट हमें मोटर की स्पीड पर काफ़ी कंट्रोल दे रहा है। रियल टॉय कार बनाते वक्त आपको ठीक रेजिस्टेंस का पोटेंशियोमीटर चुनना होगा। इस पॉट को डुप्लीकेट करते हैं। इसके लिए ऊपर बाईं ओर कॉपी और पेस्ट बटन का प्रयोग करें। दूसरे पॉट को मोटर टू के पास रखें और इसे घुमाने के लिए आर की दबाएँ। इस मोटर और स्विच के जोड़ने वाले तारों में से एक को हटा दें। मोटर के इस टर्मिनल को पॉट के किसी एक कोने वाले टर्मिनल से कनेक्ट करें। पॉट के मिडल टर्मिनल यानी वाइपर को स्विच के कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करें। यह पॉट पहले वाले पॉट का डुप्लीकेट है, इसलिए इसका रेजिस्टेंस 250 ओम है, जैसा कि हम चाहते हैं। सिमुलेशन स्टार्ट करें। आप दूसरे पॉट से इस मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब आप दो पॉट से दोनों मोटर्स की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही आप स्विच से मोटर्स की रोटेशन की दिशा बदल सकते हैं। इस तरह से आप अपनी टॉय कार को एक स्विच की मदद से आगे और पीछे कर सकते हैं और आप पॉट्स की मदद से कार की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। किसी एक मोटर की स्पीड बदलकर आप कार को लेफ्ट या राइट घुमा सकते हैं। अगर राइट मोटर ज़्यादा तेज घूम रही है और लेफ्ट मोटर कम स्पीड पर घूम रही है तो कार लेफ्ट की ओर मुड़ जाएगी। इसी तरह अगर लेफ्ट मोटर तेजी से घूम रही है और राइट मोटर धीरे धीरे घूम रही है तो कार राइट की ओर मुड़ जाएगी। अगर एक मोटर तेजी से घूम रही है और दूसरी मोटर बिल्कुल नहीं घूम रही है तो कार 360 डिग्री टर्न करेगी, यानी कार गोल गोल घूमेगी। कार कितनी डिग्री लेफ्ट या राइट मुड़ती है, इसे दोनों मोटर्स की रिलेटिव स्पीड बदलकर कंट्रोल किया जा सकता है। इस तरह से आप एक टॉय कार को फॉरवर्ड और रिवर्स कर सकते हैं, उसकी स्पीड को बदल सकते हैं और उसे लेफ्ट या राइट घुमा सकते हैं। अब जब आप सर्किट समझ गए हैं, आप असली टॉय कार आसानी से बना सकते हैं। ये सर्किट डायग्राम है। उम्मीद है ये प्रोजेक्ट बनाने में आपको मजा आएगा।